नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। वज़न कम करने की नौ सबसे अच्छी टिप्स जो है आज मैं आप लोगों को बताऊंगा, जिसका इस्तेमाल करने से आप लोगों का वज़न जो है वो कम हो सकता है। दोस्तों ये नौ टिप्स जो हैं अगर आप लोग अपनाते हैं तो आप लोग अपने वज़न को लेकर जितना मोटिवेट होंगे उस वो बहुत ज़्यादा कम होगा, क्योंकि ये नौ टिप्स जो हैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। सबसे पहली टिप जो है वो है, जिस खाने को आप रोज़ खाते हैं अब वह बदलना होगा। जैसे कि यदि गेहूं से बनी हुई रोटियां खाते हैं तो अब एक से ज़्यादा प्रकार के आटे का इस्तेमाल आप लोग ज़रूर करें। एक से ज़्यादा प्रकार के आटे का इस्तेमाल करने से आप लोगों को न्यूट्रिएंट मिलेंगे। और जो रोज़ आप लोग आटे से बनी हुई रोटी खाते हैं, गेहूं के आटे की रोटी खाते हैं, तो उसमें कार्ब्स जो है वो ज़्यादा होते हैं। आप लोगों को विटामिन और मिनरल जो है वो इतने नहीं मिल पाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि आप लोगों को पूरा पोषक तत्व नहीं मिलता है आप लोगों के शरीर को, और अदर इंग्रेडिएंट्स भी आप लोग जो है कंज्यूम नहीं कर पाते हैं। जैसे अगर मैं ये कहूँ कि आप लोगों को रोज़ एप्पल खानी है, रोज़ आप लोगों को अखरोट खाने हैं, रोज़ आप लोगों को बादाम खानी है, तो आप लोग कंज्यूम नहीं कर सकते हैं। लेकिन रोटी के माध्यम से आप लोग बहुत प्रकार के न्यूट्रेंट जो है वो ले सकते हैं। जैसे कि अगर आप लोगों ने चने के आप लोग न्यूट्रेंट लेना चाहते हैं तो आप लोग बेसन मिला लीजिए। अगर आप लोग जौ के न्यूट्रेंट लेना चाहते हैं तो आटे के अंदर जौ मिला लीजिए, बाजरा मिला लीजिए, गेहूं मिला लीजिए। तो इन सभी से मिलाकर एक रोटी बनाइए और उसको आप लोग खाइए तो आप लोगों को पोषक तत्व मिलेंगे, साथ ही आप लोगों का मेटाबॉलिज्म अच्छा रहेगा। दूसरा है, सुबह शाम पैदल चलना होगा। जब थक जाएं तब बैठ जाएं, लेकिन कम से कम तीन किलोमीटर जरूर पैदल चलें। पैदल चलने से आप लोगों का जो सबकंटिन्यूस और विसरल फैट है वो जल्दी बर्न होने लगता है। जो ग्लाइकोजन आप लोगों के लीवर में स्टोर्ड है पहले से, या कहें कि जो एक्स्ट्रा फैट आप लोगों की बॉडी पर है तो वो जलने लगता है। तो इसका फ़ायदा आप लोगों को मिलता है। अगर आप लोग सुबह शाम पैदल चलते हैं, ब्रिस्क वॉक के लिए जाते हैं, तो जो ऑलरेडी स्टोर्ड फैट है वो कन्वर्ट होता है एनर्जी के अंदर, जो कि आप लोगों के लिए शरीर को चाहिए होती है। लेकिन अगर आप लोग सुबह शाम पैदल नहीं चलते हैं, बिल्कुल भी पैदल नहीं चलते हैं, स्कूटी या अन्य वाहनों का इस्तेमाल करते हैं, तो आप लोगों के शरीर को एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती है। तो शरीर क्या करता है कि एक्स्ट्रा फैट ही जो है जो आप लोग खाते हैं, ग्लाइकोजन या ग्लूकोज जो भी खाते हैं आप लोग, वो क्या होता है एक्स्ट्रा फैट के रूप में ही स्टोर्ड होता है। वो कभी भी एनर्जी बदल नहीं पाता है, क्योंकि आप लोगों को ज़रूरत नहीं है, आप लोगों के शरीर को ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप लोग ब्रिस्क वॉक के लिए जाएंगे तो आप लोगों को एनर्जी की ज़रूरत होगी, तो आप लोगों का जो शरीर है वो ऑलरेडी जो स्टोर्ड फैट है उसी को कार्बोहाइड्रेट में चेंज करने की कोशिश करेगा। तीसरा है, खाने के अंदर दही का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। ये एक ऐसा न्यूट्रिएंट है दोस्तों जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है और इसको आप लोग रोटियों के साथ कंज्यूम कर सकते हैं। तो क्यों नहीं आप लोग जो है दही का इस्तेमाल रोज़ करें। सुबह और दोपहर में आप लोग ज़रूर दही का इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें कैल्शियम मिलता है, हड्डियों के लिए मैग्नीशियम, मैग्नीज, बहुत सारे मिनरल्स जो हैं वो दही के अंदर होते हैं, जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसमें पोषक तत्व भरपूर होते हैं, साथ ही आप लोगों के डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, यानी कि खाने को पचाने का काम जल्दी कर देता है। अगर आप लोगों का खाना पचता नहीं है, पेट में आफरा आ जाता है आप लोगों के लिए, तो दही का इस्तेमाल कीजिए, जीरा डालकर, उसमें अलसी की भुनी हुई अलसी डालकर, जिससे आप लोगों का खाना बहुत जल्दी पचने लग जाता है। आप लोगों को कभी भी ओवर ओवर ईटिंग की प्रॉब्लम भी नहीं होगी, क्योंकि आप लोग खाना खाने के बाद में अगर दही का इस्तेमाल करते हैं तो आप लोगों का खाया हुआ खाना बहुत जल्दी पचने लगता है। इसमें प्रोबायोटिक एंजाइम्स होते हैं जो आप लोगों के खाने को पचाने का काम करते हैं। साथ ही एसिटिक एसिड होन एसिटिक एसिड भी होता है इसमें, लैक्टिक एसिड होता है। तो तो उससे क्या होता है कि दोस्तों आप लोगों का जो एंजाइम्स हैं, अंदर के जो एंजाइम्स हैं, एक्टिव एंजाइम्स, वो सक्रिय होने लगते हैं और आप लोगों के खाने को पचाने का काम जल्दी कर देते हैं। फोर्थ है, चावल खाते हैं तो कम करें, क्योंकि सफ़ेद चावल में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो आप लोगों का जो रेशियो होना चाहिए, अब ये होना चाहिए कि प्रोटीन आप लोगों को बढ़ाना है और कार्बोहाइड्रेट आप लोगों को कम करना है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल भी बंद नहीं करना है, क्योंकि अगर आप लोग कार्बोहाइड्रेट बंद कर देंगे तो आप लोगों के शरीर को ऊर्जा नहीं मिलेगी। तो कार्बोहाइड्रेट बंद नहीं करना है, आप लोगों को कम करना है और प्रोटीन की मात्रा को आप लोगों को बढ़ाना है। तो अगर आप लोग चावल खाते हैं तो एक बार के लिए उसे कम कीजिए। मैं ये नहीं कह रहा कि उसे बंद कीजिए, मैं ये कह रहा हूँ कि उसे कम कीजिए और प्रोटीन जो आप लोग खाते हैं उसे आप लोग ज़्यादा कीजिए, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो है आप लोगों के लिए एनर्जी बनाएगा और अगर आप लोगों को एनर्जी की ज़रूरत नहीं है तो वो फैट बनाएगा। तो चावल को कम कीजिए। फिफ्थ है, रिफाइंड आटे से बने हुए पदार्थों का इस्तेमाल खाने में नहीं करें। जो बेकार के भोजन है उसे लिए तो मैं हमेशा ही आप लोगों को मना करता आया हूँ, क्योंकि आप लोगों के लिए कार्ब्स का ही काम करते हैं, एक्स्ट्रा फैट ही आप लोगों के लिए बनाते हैं और ये भी विसरल फैट और सबकंटेनियस फैट ही बनाते हैं। वाइट फैट जो बेली फैट के रूप में आप लोगों के साइड की चर्बी बन जाता है, तो ये खतरनाक है, आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। चीट मील्स में भी ये इस्तेमाल में आप लोग नहीं करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं छः दिन का वर्कआउट करके, छः दिन का आप लोग जो है weight loss diet plan use करके सातवें दिन जो है चीट मील का, का इस्तेमाल करते हैं, जिससे वो मन चाहा कुछ भी खा लेते हैं। तो ये इस्तेमाल में नहीं ले जो रिफाइंड से बना हो, तो क्योंकि रिफाइंड आटा जो है आप लोगों के हेल्थ के लिए बेकार है। सिक्स्थ जो टिप है वो है सुबह शाम दालचीनी चाय अदरक चाय का इस्तेमाल ज़रूर करें। दालचीनी चाय और अदरक चाय का इस्तेमाल मैं क्यों बताता हूँ, क्योंकि इससे पहला तो ये है कि आप लोगों का जो पाचन तंत्र है वो अच्छा रहेगा, ब्लड शुगर इंक्रीज नहीं होगी, तो खाना जो है वो ऑटोमेटिकली आप लोगों का डाइजेस्टिव सिस्टम में जो है वो पचने का काम करेगा, आप लोगों के लिए न्यूट्रिएंट बनाने का काम करेगा। जो आप लोगों ने खाया वो न्यूट्रिएंट बनेगा। आप, आप लोगों के शरीर को विटामिन सी मिलता है। विटामिन सी से आप लोगों को क्या होता है कि जितनी भी टॉक्सिटी होती है आप लोगों के शरीर की, लीवर की, वो रिमूव होने लगती है। तो ब्लड शुगर अगर आप लोगों का स्पाइक नहीं होगा तो इंसुलिन स्पाइक नहीं होगा। और इंसुलिन की अहम भूमिका रही, आप लोगों को भी पता है कि अगर इंसुलिन बढ़ता है तो आप लोगों का कहीं ना कहीं आप लोगों का वेट भी बढ़ता है। तो ये ही होता है, जब इंसुलिन बढ़ा तो आप लोगों का वेट बढ़ेगा क्योंकि फैट बढ़ेगा। तो अगर आप लोग सुबह शाम दालचीनी चाय या अदरक चाय का इस्तेमाल करते हैं तो आप लोगों का जो ब्लड शुगर है वो नॉर्मल रहेगा और इंसुलिन नॉर्मल रहेगा, तो आप लोगों का फैट जो है एक्स्ट्रा फैट के रूप में नहीं जमेगा। सातवीं टिप जो है वो इस प्रकार है, पूरे दिन को पूरे दिन की शरीर को 1200 कैलोरी तो कम से कम देनी ही होगी। डाइटिंग का इस्तेमाल करके इसको कम नहीं करें। कहने का मतलब है कि अगर बहुत सारे लोग जो हैं गलत डाइटिंग का इस्तेमाल करते हैं और 1200 से कम कैलोरीज भी इस्तेमाल कर लेते हैं, तो कम से कम है 1200 और 2000 तक आप लोग कंज्यूम कर सकते हैं, क्योंकि आप लोग वर्कआउट पर भी आप लोगों को फोकस रखना होता है। ब्रिस्क वॉक, जैसा कि मैंने बताया कि ब्रिस्क वॉक आप लोगों को रखना है और बारह सौ कैलोरीज आप लोगों को हेल्दी ईटिंग के अंदर लेना है। जैसे कि आप लोगों ने वेजिटेबल सूप लिया, आप लोगों ने ड्राई फ्रूट्स लिए, आप लोगों ने मल्टीग्रेन जो है आटे की रोटी खाई, तो उससे आप लोगों के न्यूट्रेंट भी मिलेगा, कैलोरीज भी कम होंगी। तो आप लोग इस बात पर फोकस करें, ना कि इस बात पर कि आप लोगों को कम कैलोरी जो है वो कंज्यूम करनी है। जैसे आप लोगों ने सुबह उठकर चाय पी ली तो वो ख़राब है आप लोगों के लिए, क्योंकि वो लगभग आप लोगों को 400 से 600 कैलोरीज तो पहले ही दे देती है, जो ना कि न्यूट्रेंट आप लोगों को देती है। तो अगर आप लोगों के शरीर में न्यूट्रेंट नहीं है और आप लोग कैलोरी भी ज़्यादा ले रहे हैं तो वो गलत है। कैलोरी का मतलब आप लोग कम करने का मतलब यही होता है कि आप लोग उसको आ, सही वे में कम करें। जैसे कि अगर आप लोग पत्ता गोभी का सूप खाते हैं या vegetable soup, multi vegetable soup लेते हैं, मल्टीग्रेन आटे की रोटियां खाते हैं, तो उससे आप लोग 1600 से 1800 या 2000 कैलोरी कंज्यूम कर पाते हैं, जो कि आप लोगों के शरीर के लिए हेल्दी है। तो ऐसे कैलोरी आप लोगों को कम करनी है। आठवीं टिप है, सलाद का सेवन ज़रूर करें, जितना कर सकते हैं उतना करें। और उसमें आप लोग डिफरेंट टाइप्स के वेजिटेबल्स तो आप लोग मिलाएंगे ही, पनीर आप लोग मिला लीजिए, तो उससे क्या होगा कि कैलोरी भी बढ़ जाएंगी आप लोगों की और आप लोगों के शरीर को न्यूट्रिएंट भी मिल जाएंगे। और खाना खाने से पहले सैलेड का इस्तेमाल ज़रूर करें, जैसे कि आप लोगों ने पालक का इस्तेमाल किया, आप लोगों ने टमाटर का इस्तेमाल किया, आप लोगों ने पत्ता गोभी का इस्तेमाल किया, आप लोगों ने ब्रोकली का इस्तेमाल किया, एवोकाडो का इस्तेमाल किया। तो ये डिफरेंट टाइप्स के जो वेजिटेबल्स हैं आप लोग उसमें शामिल करें, जिससे आप लोगों का पाचन तंत्र अच्छा होगा, आप लोग हेल्दी रहेंगे, स्किन हेल्दी रहेगी और एजिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी और डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पेट से रिलेटेड कोई समस्या नहीं होगी। तो अच्छा रहेगा कि आप लोग सलाद का सेवन ज़रूर करें।
नवी और लास्ट की टिप है, फ्राइड आलू और गंदा तेल अपने खाने में बिल्कुल भी हटा दें, जैसे कि ट्रांस फैट। ये मुझे बहुत बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और मैं हमेशा आप लोगों को यही कहता आया हूँ कि भुने हुए आलू ज़्यादा बेहतर हैं बजाय तले हुए आलूओं से। तो अगर आप लोग आलू छोड़ना ही चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर फ्राइड आलू आप लोग खाते हैं और गंदे तेल से तले हुए खाते हैं तो बिल्कुल गलत है, जो कि आप लोगों के लिए हमेशा फ़ैट बनाएगा और पॉइजनस फैट बनाएगा। तो इनको बिल्कुल भी छोड़ दें तो आप लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। दोस्तों कैसी लगी टिप्स ज़रूर बताइएगा और CMENT करना ना भूलिए। आप लोगों के CMENT जो है मुझे प्रोत्साहन देते हैं ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही जो है टिप्स लाता रहूँ और आप लोगों को बताता रहूँ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।